हेलो pyare doston, तो aaj ke is video में हम class 10th का maths का Prashnavali 3.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये रहा। फर्स्ट क्वेश्चन में टोटल दो पार्ट्स हैं। पहला पार्ट ये रहा, दूसरा पार्ट को भी हम इसी video में आगे सॉल्व करेंगे। तो हमसे कहा गया है निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके ग्राफीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। इसमें हमें सबसे पहले रैखिक समीकरण का युग्म बनाना है और फिर ग्राफीय विधि से हल ज्ञात करना है। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले इसको अब हम कर रहे हैं। हमसे कहा गया है कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक हो तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे। हमसे पूछा है लड़कों और लड़कियों की संख्या, ठीक है। तो हमें नहीं पता कि लड़के कितने हैं और लड़कियां कितने हैं, तो इसीलिए सबसे पहले हम अपने सॉल्यूशन में लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या को मान लेंगे, ठीक है। तो यहां से हमारा सॉल्यूशन स्टार्ट होता है। सबसे पहले क्या करेंगे, हम लड़कों और लड़कियों की संख्या को मानेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे कि माना लड़कों की संख्या। तो लड़कों की संख्या को हम क्या करेंगे कि x मान लेंगे, यानी कि हमने मान लिया कि कुल x लड़के हैं। अब इसी तरह से लड़कियों की संख्या को भी मानेंगे, तो लिखेंगे माना लड़कियों की संख्या। तो लड़कियों की संख्या को हम y मानेंगे, ठीक है। तो यहां तक आपको समझ में आ गया, हमने अभी तक कुछ किया नहीं है, बस लड़कों और लड़कियों की संख्या को x और y मान लिया। अब हम करेंगे प्रश्न अनुसार, यानी कि प्रश्न के अनुसार अब हम आगे करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमसे कहा गया है कि कक्षा 10 के कुल कितने विद्यार्थी हैं, 10 विद्यार्थी। तो जो 10 विद्यार्थी हैं इसमें लड़के भी होंगे और लड़कियां भी होंगी, तो यानी कि लड़के x है और लड़कियां y है, तो दोनों को मिला करके 10 विद्यार्थी हैं। यानी कि अगर हम लड़कों और लड़कियों को जोड़ देंगे तो कुल मिलाकर 10 विद्यार्थी हैं, ठीक है। तो ये जो x प्लस वाई बराबर 10 बन गया, ये हमारा हो गया समीकरण नंबर एक, यानी कि पहला समीकरण। अब इसी तरह से हम दूसरा समीकरण बनाएंगे। तो देखिए दूसरे समीकरण के लिए हमें बोला है यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो, यानी कि जो लड़कियां हैं वो लड़कों से चार ज्यादा है, ठीक है, यानी कि लड़कियां जो हैं वो y हैं और लड़के x हैं, तो अगर हम x और y को बराबर में लिखेंगे तो क्या ये दोनों बराबर होंगे? नहीं होंगे, क्योंकि जो लड़कों की संख्या है यानी कि ये जो x है ये चार कम है, यानी लड़कियां जो है ये y ये चार ज्यादा है लड़कों से, तो इसीलिए ये दोनों बराबर नहीं है। बराबर करने के लिए हमें लड़कों की संख्या में यानी कि x में चार जोड़ना पड़ेगा। अब दोनों बराबर हो गए, ठीक है, तो x प्लस चार बराबर y, ये हमारा बन गया समीकरण नंबर दो। तो ये हमारा पहला समीकरण, ये दूसरा समीकरण, दो समीकरण हमने बना दिया। अब हमें क्या करना है कि ग्राफीय विधि से हल ज्ञात करना है। तो अब ध्यान से समझना, ग्राफीय विधि से हम हल कैसे ज्ञात करते हैं। इसके लिए सबसे पहले जो हमारे ये दोनों समीकरण बने हैं, ये पहला समीकरण और ये दूसरा समीकरण, तो इनका ग्राफ बनाने के लिए हमें इन दोनों समीकरण के कम से कम दो दो हल ज्ञात करने पड़ेंगे, ठीक है। कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पर हम करते हैं। सबसे पहले ये जो पहला समीकरण है इसका हम दो हल ज्ञात करेंगे, तो इसीलिए यहाँ पर लिख लेते हैं समीकरण एक से। अब हल ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले कुछ इस तरह से सारणी बनाते हैं और इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पर x लिखते हैं और यहाँ पर y। अब हमें कम से कम दो हल ज्ञात करना होता है, आप चाहें तो तीन हल भी ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, समीकरण एक हमारा ये है, तो इसमें हम x या फिर y दोनों में से किसी का भी मान हम खुद से रखेंगे इसमें, और फिर हमारा अगर x का मान रखेंगे तो y का मान आएगा। तो देखिए हम क्या करेंगे कि इसमें सबसे पहले x का मान रख देते हैं चार, तो यहाँ पर चार लिखेंगे, तो x की जगह पर चार हो गया, प्लस में क्या है y बराबर में दस। अब इस चार को इधर ले जाएंगे तो इधर y बचेगा, तो दस जो है ये इसमें से ये चार माइनस हो जाएगा, क्योंकि इधर प्लस में है इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो दस में से चार को माइनस करेंगे तो छह आएगा। तो x का मान चार और y का मान छह, ये हमारा हो गया एक सॉल्यूशन, यानी कि एक हल ये हमने कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पर हमें दूसरा हल करना है, दूसरा सॉल्यूशन ज्ञात करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे अब कि फिर से हम इसमें x और y दोनों में से किसी का भी मान हम खुद से मानेंगे। तो इस बार हम x का मान पांच मान लेते हैं, तो x का हम यहाँ पर पांच लिखेंगे तो इस x की जगह पर पांच लिखा, प्लस y है और बराबर में दस है, तो ये पांच इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो y का मान हमारा क्या आएगा, दस में से ये पांच माइनस करेंगे तो पांच आएगा, यानी कि x का मान पांच लेने पर y का मान भी पांच आ गया। तो ये देखिए, ये हमारा इस पहले वाले समीकरण के दो हल हमने ज्ञात कर लिया। अब इसी तरह से जो ये दूसरा समीकरण है इसके भी हम दो हल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं समीकरण दो से, तो इसमें भी सबसे पहले इस तरह से हम सारणी बनाएंगे, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर सारणी बना लिया। अब इसमें सबसे पहले x लिखते हैं और इसमें y। अब देखिए ये जो हमारा समीकरण है तो इसमें भी हम x या फिर y दोनों में से किसी का भी मान हम खुद से रख सकते हैं। तो इसमें हम x का मान एक रख देते हैं, तो इस x की जगह पर एक लिखेंगे, प्लस में चार है बराबर में y है, तो एक और चार पांच हो गया बराबर में y, यानी कि y का मान पांच आ गया, तो यहाँ पे पांच लिख देंगे। अब फिर से इस बार हम इस x का मान दो लिख देते हैं, तो x की जगह पर दो लिखेंगे, प्लस में चार है बराबर में y है, तो दो प्लस चार छह हो गया बराबर y। तो x का मान दो लेने पर y का मान छह आ गया, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमने दूसरे समीकरण के दो हल ज्ञात कर लिया और ये पहले वाले समीकरण के दो हल ज्ञात कर लिया। अब हम ये जो हमारा टेबल है, ये जो हमने हल ज्ञात किया है, इससे हम अब ग्राफ खींचेंगे और फिर उस ग्राफ से हमारा हल निकल के आएगा। तो चलिए अब हम ये जो दोनों हमारे हैं, दोनों समीकरण के हल, इनका ग्राफ खींचते हैं। तो देखिए ये हमारा ग्राफ है। अब जो हमारा पहला समीकरण है वो ये वाला है, x प्लस वाई बराबर दस। तो पहले समीकरण के दो सॉल्यूशन ये हमारे थे और ये दूसरा समीकरण है, तो इस दूसरे समीकरण के ये दो सॉल्यूशन थे, ठीक है। तो अब हम इस पहले वाले समीकरण का ग्राफ खींचेंगे और इस दूसरे वाले समीकरण का ग्राफ खींचेंगे। तो ग्राफ के बारे में आपको पता होगा, ये हमारा होता है x अक्ष और ये वाली जो लाइन है ये y अक्ष होती है। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, ये हमारा जीरो मूल बिंदु होता है, तो इसके इधर ये नंबर प्लस में होते हैं एक दो तीन चार, और इधर माइनस में होते हैं, और y अक्ष पर ऊपर प्लस में होते हैं और नीचे माइनस में। ये सब आपको पता होगा, ठीक है।
तो अब हम क्या करेंगे कि सबसे पहले देखिए इस पहले वाले समीकरण का हम ग्राफ खींचेंगे। तो इसमें जो हमारा पहला सॉल्यूशन है ये वाला, इसमें x का मान चार है और y का मान छः है, यानी कि x अक्ष पर हम अपने ग्राफ में देखेंगे चार कहाँ है। तो x अक्ष पर देखिए चार ये रहा और y का मान कितना है, तो y का मान देखिए छः है, यानी कि हम इसमें y अक्ष पर देखेंगे छः कहाँ है, तो y अक्ष पर छः देखिए ये रहा। तो इस छः के सामने और इस चार के सामने बिंदु हमारा यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो चार और छः का जो बिंदु है वो हमारा ये वाला हो जाएगा। यहाँ पर लिख देते हैं ये चार और छः का बिंदु है। अब इसके बाद दूसरा देखिए, दूसरा सॉल्यूशन ये रहा, इसमें x का मान पाँच है और y का मान भी पाँच है, यानी कि x अक्ष पर पाँच देखना है और y अक्ष पर भी पाँच। तो x अक्ष पर पाँच ये हो जाएगा और y अक्ष पर पाँच ये, तो इसके सामने और इसके सामने यहाँ पर हमारा बिंदु आएगा, ठीक है। तो ये हमारा किसका है, पाँच और पाँच का बिंदु है। तो जो हमारा ये पहला वाला समीकरण है, इसके ये जो दोनों हल हैं, दोनों सॉल्यूशन हमने ये ग्राफ पर दिखा दिया। अब ये दोनों बिंदु से होते हुए हम एक रेखा खींचेंगे, यानी कि एक लाइन खींचेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हम एक लाइन खींच लेंगे, ये हमने खींच दिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो हमारी ये लाइन है ये किस समीकरण का है, तो ये हमारा x प्लस वाई बराबर दस का है। तो इस लाइन पर हमें लिखना होता है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं x प्लस वाई बराबर दस, ठीक है। आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं, इस लाइन पर कहीं पर हमें लिखना होता है समीकरण को, तो ये हमने लिख दिया। तो ये हमारा पहले वाले समीकरण का ग्राफ बन गया। अब इसके बाद दूसरा समीकरण हमारा ये वाला है, x प्लस चार बराबर y। तो इसके दोनों हल ये हैं। पहले हल में x का मान एक है और y का मान पांच है, तो x अक्ष पर एक देखेंगे ये रहा और y अक्ष पर पांच देखेंगे ये रहा, तो इसके सामने और इसके सामने यहाँ पर हमारा बिंदु आएगा। तो ये हो गया पहला बिंदु, इसका निर्देशांक क्या हो जाएगा, एक और पांच। अब इसके बाद दूसरा हल देखिए, दूसरा सॉल्यूशन ये रहा, इसमें x का मान दो और y का मान छह है, तो x अक्ष पर दो ये रहा और y अक्ष पर छह ये रहा, यानी कि दो के सामने और छह के सामने यहाँ पर हमारा होगा। तो ये हमारा बिंदु है किसका, दो और छह का, ठीक है। तो ये हमने दूसरे समीकरण के दोनों बिंदु ग्राफ पर दिखा दिए। अब इन दोनों बिंदुओं से होते हुए हम एक रेखा खींच देंगे। तो देखिए ये कुछ इस तरह से हम रेखा खींचेंगे। अब जो हमारा ये लाइन है इस पर हम समीकरण को लिख देंगे। समीकरण हमारा x प्लस चार बराबर y है, तो यहाँ पर लिख देते हैं x प्लस चार बराबर y। तो ये हमारा हो गया दूसरे वाले समीकरण का ग्राफ। अब देखिए ये जो दोनों लाइन हमने खींचा है ये एक दूसरे को कहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, कहाँ पर काट रहे हैं। तो देखिए ये दोनों लाइन एक दूसरे को यहाँ पर काट रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा बिंदु जो है इसका निर्देशांक क्या होगा, तो देखिए ये बिंदु x अक्ष पर ये देखिए तीन के सामने है, यानी कि इसमें x का मान तीन हो जाएगा। और ये बिंदु y अक्ष पर देखिए सात के सामने है, तो ये सात हो जाएगा, यानी इस बिंदु का निर्देशांक तीन और सात है। अब ये जो निर्देशांक है इसमें पहला वाला नंबर जो होता है ये x का मान होता है, यानी कि x का मान हमारा तीन है, और ये दूसरा वाला जो संख्या है ये होता है y का मान, तो y का मान सात है। तो देखिए ये हमारा x का मान और y का मान आ गया है तीन और सात। तो हमने x क्या माना था, हमने लड़कों की संख्या को x माना था, तो इसीलिए हमसे क्वेश्चन में यही पूछा गया था लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो लड़के जो हैं ये कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे, क्योंकि हमने लड़कों की संख्या को x माना था और x हमारा तीन आया है, तो इसीलिए लड़के तीन है। इसी तरह से हम लड़कियों की संख्या भी बता सकते हैं। अब तो लड़कियों की संख्या को हमने y माना था और y का मान सात आया है, यानी कि लड़कियां सात है। तो ये तीन और सात यही हमारा आंसर है, ठीक है। तो इस तरह से हम ग्राफ के द्वारा अपना आंसर पता करते हैं। तो ये हमारा सॉल्यूशन हो गया फर्स्ट पार्ट का। अब चलिए हम सेकंड पार्ट को करते हैं। तो देखिए सेकंड पार्ट में हमें कहा गया है कि पांच पेंसिल तथा सात कलमों का मूल्य पचास रुपए है, जबकि सात पेंसिल तथा पांच कलमों का कुल मूल्य छियालीस रुपए है। एक पेंसिल का मूल्य तथा एक कलम का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमें एक पेंसिल का मूल्य और एक कलम का मूल्य ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो चलिए करते हैं। यहाँ से हमारा सॉल्यूशन स्टार्ट है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें एक पेंसिल और एक कलम का मूल्य ज्ञात करना है, हमें ये नहीं पता, तो इसी को हम सबसे पहले मान लेंगे। तो यहाँ पर हम अपने सॉल्यूशन में लिखेंगे माना एक पेंसिल का मूल्य। तो एक पेंसिल का मूल्य हम x मान लेते हैं, x रुपए, ठीक है। इसी तरह से हम मानेंगे एक कलम का मूल्य, तो लिखेंगे माना एक कलम का मूल्य, तो एक कलम का मूल्य क्या मानेंगे, y, ठीक है। अब हम करेंगे प्रश्नानुसार, तो यहां पर हम लिख लेंगे प्रश्नानुसार। तो देखिए प्रश्नानुसार हमें कहा गया है कि पांच पेंसिल तथा सात कलमों का कुल मूल्य पचास रुपए है, यानी कि अगर हम पांच पेंसिल और सात कलम खरीदते हैं तो हमें पचास रुपए देना पड़ेगा। तो अगर एक पेंसिल का मूल्य x रुपए है तो पांच पेंसिल का मूल्य क्या होगा, पांच एक्स हो जाएगा। जैसे मान लीजिए एक पेंसिल का मूल्य पांच रुपए है तो पांच पेंसिल का मूल्य कितना होगा, पांच गुणा पांच यानी कि पच्चीस रुपए होगा। ऐसे ही एक पेंसिल का मूल्य x है तो पांच पेंसिल का मूल्य पांच एक्स हो जाएगा। इसी तरह से एक कलम का मूल्य y है तो सात कलम का मूल्य क्या हो जाएगा, सात वाई। तो इनका कुल मूल्य पचास रुपए है, यानी कि इनको अगर हम जोड़ेंगे, यानी कि कुल का मतलब है कि इनका जोड़ कितना है, पचास रुपए, तो बराबर में पचास लिखेंगे। तो ये बन गया हमारा समीकरण एक। अब इसी तरह से समीकरण दो बनाएंगे, तो इसके लिए हमें बोला है कि सात पेंसिल तथा पांच कलमों का कुल मूल्य छियालीस रुपए है, यानी कि इस बार सात पेंसिल और पांच कलम का मूल्य हमें छियालीस रुपए दिया है। तो एक पेंसिल का मूल्य x है तो सात पेंसिल का मूल्य सात एक्स हो जाएगा, और एक कलम का मूल्य y है तो पांच कलम का मूल्य पांच वाई हो जाएगा। तो इनका कुल मूल्य यानी कि प्लस में कितना आ जाएगा, यहाँ पर बराबर में छियालीस, यानी इनका कुल मूल्य छियालीस रुपए है। तो ये बन गया हमारा समीकरण दो, ठीक है। तो समीकरण एक और समीकरण दो हमने बना दिया। अब इसका हमें ग्राफीय विधि से हल ज्ञात करना है, तो सबसे पहले इन दोनों के दोनों समीकरण के हम दो दो सॉल्यूशन निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कर लेते हैं हम सबसे पहले समीकरण एक जो है इसका दो हल ज्ञात करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले कुछ इस तरह से हम सारणी बनाएंगे, जैसा हमने फर्स्ट पार्ट में किया था वैसे ही करना है हमें। तो ये x और ये y होता है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो समीकरण एक है इसमें हम जो ये y है इसका मान ले लेते हैं। तो इस y का मान हम पांच ले लेते हैं।
तो ये पाँच एक्स उतारा हमने प्लस ये सात वाई है, y की जगह हमने पांच लिया है तो सात और पांच का गुणा होकर पैंतीस हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने पैंतीस लिख दिया, बराबर में पचास है। अब इधर पांच एक्स बचेगा, पैंतीस को उधर ले जाएंगे तो पचास में से पैंतीस माइनस हो जाएगा तो पंद्रह बचेगा। तो x का मान क्या आ जाएगा, ये पांच इधर जाके भाग हो जाएगा पंद्रह में, तो पांच से पंद्रह में भाग करेंगे तो तीन आएगा। तो x का मान हमारा तीन आ गया। ठीक है, आप चाहें तो इसमें x का मान या y का मान कोई भी आप ले सकते हैं, लेकिन आपको कोशिश ये करना है कि कोई ऐसा x या y का मान ले ताकि आपकी जो वैल्यू है वो सिंपल सिंपल आ जाए। जैसे मैंने यहाँ पर y का मान पांच लिया तो x का मान तीन आ गया। ठीक है, कोई ऐसी वैल्यू ना ले लेना ताकि आपका जो वैल्यू है वो पॉइंट में आ जाए, ऐसा मत करना। हालांकि उससे भी आंसर हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा आपको उसमें मुश्किल हो सकता है। ठीक है, तो एक हल हो गया। अब दूसरा हल ज्ञात करेंगे। तो दूसरा हल ज्ञात करने के लिए ये जो y है इसका मान हम इस बार जीरो ले लेते हैं। तो y की जगह पे जीरो लिखेंगे तो सात का जीरो में गुणा होके ये पूरा जीरो बन जाएगा। तो हमारे पास सिर्फ पांच एक्स बचेगा, बराबर में ये पचास बचेगा। पांच इधर जाके भाग हो जाएगा तो x का मान हमारा पांच से पचास में भाग करेंगे तो दस आएगा। तो x का मान दस आ गया। ठीक है, तो ये हो गया हमारा समीकरण एक के दो हल। अब इसी तरह से हम जो हमारा समीकरण दो है इसके भी दो हल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इस तरह से टेबल बना लेते हैं और ये होता है x ये y। अब देखिए समीकरण दो हमारा ये है, तो इसमें हम क्या वैल्यू लें x या फिर y का। तो इसमें हम जो y है ये वाला, इसकी वैल्यू ले लेते हैं पांच। तो ये पांच और ये पांच गुणा होके पांच पंजे पच्चीस हो जाएगा, तो पच्चीस इधर जाके माइनस हो जाएगा, यानी कि सात एक्स बराबर ये पच्चीस इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो छियालीस में से पच्चीस को माइनस करेंगे तो ये हमारा आएगा इक्कीस। तो x का मान क्या आ जाएगा, ये सात इधर जाके भाग हो जाएगा तो हमारा तीन आएगा x का मान। तो y के मान पांच और x का मान तीन, ये हो गया एक हल। अब इसी तरह से दूसरा हल निकालेंगे। तो दूसरा हल निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि इस बार x का मान हम ले लेते हैं आठ ले लेते हैं। तो यहाँ पर आठ लिखेंगे तो आठ सते छप्पन हो जाएगा। तो इधर हमारा पांच वाई बचेगा बराबर ये छियालीस और ये हमारा छप्पन हो गया, तो छप्पन इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो माइनस छप्पन कर देंगे। तो पांच वाई बराबर छियालीस में से छप्पन घटाएंगे तो माइनस दस आएगा, क्योंकि बड़ा ये है इसके आगे माइनस लगा है। तो y का मान हो जाएगा माइनस दस, पांच इधर आके भाग हो जाएगा, पांच एकम पांच, पांच दूना दस, यानी कि y का मान माइनस दो आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर माइनस दो लिख देंगे।
तो ये हमारे दोनों समीकरण के दो दो हल हमने निकाल लिया। अब चलिए इनका हम ग्राफ खींचते हैं। तो देखिए ये हमने ग्राफ ले लिया है। अब इसमें ये पहला समीकरण है हमारा पांच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास और ये दूसरा समीकरण है सात एक्स प्लस पांच वाई बराबर छियालीस। तो ये हमने दो दो सॉल्यूशन दोनों के निकाले हैं। अब इनका हम ग्राफ खींचेंगे। तो देखिए ग्राफ हमने कुछ इस तरह से बनाया है। यहाँ पर नंबर हमने दो दो का गैप लेकर के लिया है, ठीक है। आप चाहें तो एक एक का गैप लेकर भी आप लिख सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। हमने अपने सहूलियत के हिसाब से यहाँ पर दो दो का गैप लेकर नंबर लिखा है, ठीक है। दो दो का गैप लेकर इसलिए लिखा है क्योंकि देखिए यहाँ पर थोड़े बड़े बड़े नंबर आ गए हैं, इसीलिए। तो पहले वाले जो समीकरण है इसमें हमारा पहला जो ये सॉल्यूशन है इसमें x का मान तीन है, y का मान पांच है। तो अब हम x अक्ष पर तीन देखेंगे कहाँ है। तो देखिए ये दो और चार दोनों के बिल्कुल बीच में तीन होगा, यानी कि यहाँ पर तीन होगा। और y अक्ष पर पांच कहाँ होगा, चार और छह के बिल्कुल बीच में, यानी यहाँ पर। तो इसके सामने और इस पांच के सामने, यानी कि यहाँ पर हमारा बिंदु आएगा, किसका, तीन और पांच का, यानी कि इसका। तो यहाँ पर लिख देते हैं तीन और पांच। फिर इसके बाद दूसरा जो हमारा सॉल्यूशन है इसमें x का मान 10 और y का मान जीरो है। तो देखिए x अक्ष पर 10 ये रहा और y अक्ष पर जीरो कहाँ होगा, यहीं पर होगा, यानी कि दूसरा बिंदु हमारा यहाँ पर आएगा, क्योंकि y का मान जीरो है और x का मान 10 है, इसीलिए यहाँ पर दूसरा बिंदु हो जाएगा हमारा, इसका निर्देशांक हो जाएगा 10 और जीरो। तो ये हमने पहले समीकरण के दोनों बिंदु दिखा दिए हैं। अब इन दोनों बिंदुओं से होते हुए एक लाइन खींचेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हम यहाँ पर लाइन खींचेंगे। तो ये हमने कर दिया। अब इसके बाद जो हमने ये लाइन खींचा है इस पर हम समीकरण भी लिखते हैं। तो समीकरण है हमारा पांच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास। तो यहाँ पर लिख देते हैं पांच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास। अब इसी तरह से दूसरा समीकरण है ये वाला, तो इसका भी ग्राफ खींचेंगे। तो इसमें देखिए पहला सॉल्यूशन है इसमें तीन और पांच, यानी x का मान तीन y का मान पांच है। तो x अक्ष पर तीन यहां पर हो जाएगा और y अक्ष पर पांच यहां पर, यानी कि जो हमारा ये वाला सॉल्यूशन है इसका जो बिंदु है वो यहीं पर आएगा, यही वाला, ठीक है। तो ये हो गया एक बिंदु। अब दूसरा देखिए, दूसरे सॉल्यूशन में x का मान आठ है और y का मान माइनस दो है। तो x अक्ष पर आठ देखिए ये रहा और y अक्ष पर माइनस दो हमें देखना है, तो देखिए ये रहा माइनस दो, तो इस माइनस दो के सामने और आठ के सामने यहाँ पर बिंदु होगा। ठीक है, तो इसका निर्देशांक है आठ और माइनस दो। अब इस बिंदु से और इस बिंदु से होते हुए एक रेखा खींचेंगे हम, क्योंकि ये हमारा बिंदु जो है वो इसका है तीन और पांच का। ठीक है, तो इसीलिए अब इन दोनों से होते हुए एक रेखा हम खींच देंगे। तो ये हमने खींच दिया। ठीक है, इसको हम आगे बढ़ा देते हैं, ये वाला, तो ये हमने बढ़ा दिया। अब देखिए ये जो हमारा लाइन है इस पर हम समीकरण को लिख देंगे। समीकरण है हमारा सात एक्स प्लस पांच वाई बराबर छियालीस, तो यहाँ पर लिख देते हैं सात एक्स प्लस पांच वाई बराबर छियालीस। तो ये हमने खींच दिया। अब देखिए ये जो दोनों लाइन है वो एक दूसरे को कहाँ पर काट रहे हैं, कहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। तो इस बिंदु का निर्देशांक क्या है, देखिए x अक्ष पर ये तीन के सामने है और y अक्ष पर पांच के सामने, यानी इस बिंदु का निर्देशांक ये तीन और पांच है। ठीक है, तो इसमें पहला जो नंबर होता है वो x का मान होता है, यानी कि x का मान तीन हो जाएगा, और ये दूसरा वाला नंबर y का मान होता है तो y का मान पांच हो जाएगा। तो x का मान तीन और y का मान पांच आ गया, यही हमारा आंसर है। तो हमने x क्या माना था, x हमने एक पेंसिल का मूल्य माना था, तो इसीलिए एक पेंसिल, एक पेंसिल का मूल्य कितना हो जाएगा हमारा, तीन रुपए। ठीक है, और y क्या माना था, एक कलम का मूल्य माना था, तो इसीलिए एक कलम का मूल्य कितना हो जाएगा, पांच रुपए। तो यही हमारा आंसर है सेकंड पार्ट का। ठीक है, तो ये हो गया सेकंड पार्ट का सॉल्यूशन कंप्लीट। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू को करते हैं। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है, अनुपातों ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, समांतर हैं अथवा संपाती है। तो इसको ध्यान से समझिए, इसमें हमें टोटल तीन पार्ट्स दिए गए हैं। फर्स्ट पार्ट में ये दो समीकरण हमें दिया गया है। ठीक है, तो हमें क्या करना है कि ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू की तुलना करनी है और फिर हमें बताना है कि जो रेखाएं होंगी वो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं या समांतर है या संपाती हैं।
ठीक है, देखिए जो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हुई रेखाएं होती हैं वो कुछ इस तरह से होती हैं। ये सिर्फ यहाँ पर एक बिंदु पर एक दूसरे को काटती हैं और समांतर रेखाएं इस तरह से होती हैं जो बिल्कुल पैरेलल यानी बिल्कुल सीधी सीधी होती हैं। और संपाती रेखाएं जो होती हैं वो एक के ऊपर दूसरी रेखा होती है, इसे ही हम संपाती रेखाएं कहते हैं। ठीक है, तो देखिए अब बाकी का इसको सॉल्व करते करते मैं आपको समझाता हूं। यहाँ पर a1 बटे a2 है, b1 बटे b2 है और c1 बटे c2 है। तो a1 जो है ये हमारा पहला वाला जो ये समीकरण है इसमें x का गुणांक होता है। तो x का गुणांक देखिए यहाँ पर क्या है, पांच है, यानी कि a1 हमारा पांच हो जाएगा और जो b1 है ये इसी पहले वाले समीकरण में y का गुणांक होता है, तो y का गुणांक देखिए माइनस चार है, यानी कि b1 हमारा माइनस चार होगा और जो c1 होता है तो ये c1 हमारा इसी पहले वाले समीकरण में ये लास्ट वाला अचर पद होता है, तो ये हमारा क्या है, प्लस का आठ, यानी कि c1 हमारा आठ हो जाएगा। ठीक है, तो a1, b1 और c1 ये आपको पता चल गया, पहले वाले समीकरण में से हम इनको लेते हैं। अब इसी तरह से ये जो हमारा दूसरा समीकरण है इसमें से हमारा a2, b2 और c2 का मान आता है। तो a2 हमारा हो जाएगा x का गुणांक यानी कि सात और b2 हो जाएगा y का गुणांक यानी कि छह और c2 हो जाएगा हमारा ये लास्ट वाला माइनस का नौ। ठीक है, तो ये हमने लिख लिया सारा। अब हम तुलना करेंगे। सबसे पहले a1 बटे a2 है तो यहाँ पर a1 बटे a2 लेंगे। अब a1 क्या है, पांच, तो यहाँ पे पांच लिखा, बटे में a2, a2 देखिए सात है तो यहाँ पे सात लिखेंगे। अब ये दोनों नहीं कट रहे हैं। इसके बाद अब हम b1 बटे b2 लेंगे यानी ये वाला, तो b1 देखिए माइनस चार है और b2, b2 देखिए छह है, ये दोनों कटेंगे दो के पहाड़े से, दो दूना चार, दो तिया छह, यानी माइनस दो बटे तीन आ रहा है। अब इसके बाद c1 बटे c2 लेंगे यानी कि ये वाला, तो c1 देखिए आठ है बटे में c2 ये रहा माइनस का नौ। ठीक है, अब देखिए a1 बटे a2 पांच बटे सात है, b1 बटे b2 minus दो बटे तीन है और c1 बटे c2 आठ बटे माइनस नौ है। तो ये तीनों जो हैं ये बराबर नहीं है, यानी कि a1 बटे a2 बराबर नहीं है इस b1 बटे b2 के, और ये भी बराबर नहीं है c1 बटे c2 के।
तो अगर ये दोनों ही बराबर ना हो तो इसको लिखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो हमें इसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो देखिए हमारा इस तरह का कंडीशन बन रहा है, ए वन बटे A two is not equals to B one बटे बी टू। तो जब ऐसा हमारा कंडीशन बनता है तो ऐसे में जो रेखाएं होती हैं वो हमारी प्रतिच्छेदी रेखाएं होती हैं, यानी कि यहाँ पर हम लिख देंगे कि एक बिंदु पर जो रेखाएं हैं वो प्रतिच्छेद करती हैं। तो लिखेंगे एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो रेखाएं हैं क्या वो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, समांतर है या संपाती है। तो इस रैखिक समीकरण युग्म का जो रेखाएं हैं वो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं। तो यही हमारा सॉल्यूशन हो जाएगा फर्स्ट पार्ट का, ठीक है। अब चलिए हम सेकंड पार्ट को करते हैं। तो देखिए सेकंड में हमें ये रैखिक समीकरण युग्म दिया है। तो सबसे पहले a1 लिखेंगे, a1 हो जाएगा हमारा x का गुणांक 9, b1 लिखेंगे, b1 ये 3 हो जाएगा और c1 12। इसमें से a2 लिखेंगे तो ये 18 हो जाएगा, b2 लिखेंगे तो ये 6 हो जाएगा और c2 ये 24 हो जाएगा, ठीक है। अब सबसे पहले हम a1 बटे a2 करेंगे तो a1 9 है बटे में a2 18 है, ये दोनों कटेंगे नौ एकम नौ, नौ दूना अट्ठारह, यानी एक बटे दो आ रहा है। अब इसके बाद अब हम क्या करेंगे, b1 बटे b2, तो b1 देखिए तीन है बटे में b2 छः है, तो ये तीन एकम तीन, तीन दूना छः, यानी एक बटे दो आ गया। अब c1 बटे c2 करेंगे तो c1 बारह है और c2 चौबीस है, तो बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, यानी कि ये भी एक बटे दो आ गया। तो इसमें देखिए a1 बटे ए टू एक बटे दो आ रहा है, b1 बटे बी टू भी एक बटे दो और c1 बटे सी टू भी एक बटे दो, यानी कि इसमें ये तीनों बराबर हैं, यानी a1 बटे ए टू बराबर है b1 बटे बी टू के और ये बराबर है c1 बटे सी टू के। तो इसमें देखिए तीनों बराबर हैं। तो जब इस तरह का कंडीशन होता है तो जो रेखाएं होती हैं वो हमारी संपाती रेखाएं होती हैं। तो यहां पर लिख देंगे कि इसमें रेखाएं कैसी होंगी, संपाती रेखाएं। तो ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट का सॉल्यूशन। अब चलिए इसके बाद थर्ड पार्ट को करते हैं। तो देखिए थर्ड पार्ट में हमें ये रैखिक समीकरण युग्म दिया है, तो इसमें a1 हमारा क्या हो जाएगा छह, बी वन हो जाएगा ये माइनस तीन, माइनस भी लेना होता है, ठीक है, और सी वन हो जाएगा ये दस, इसमें ए टू हो जाएगा दो, बी टू हो जाएगा, ये देखिए माइनस है, इसके साथ यहाँ पर कोई संख्या नहीं है y का गुणांक, तो एक लेंगे, और सी टू हो जाएगा ये नौ। अब सबसे पहले ए वन बटे ए टू चेक करेंगे, तो ए वन हमारा छः, ए टू देखिए दो, अब ये दो एकम दो, दो तिया छः, यानी कि तीन आ गया। अब इसके बाद अब हम क्या देखेंगे, बी वन बटे बी टू, तो बी वन माइनस तीन है और बी टू माइनस का एक है, माइनस से माइनस कट गया तो नीचे सिर्फ एक बचा। तो जब नीचे सिर्फ एक बचता है तो इसको लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, तो इसीलिए सिर्फ ऊपर वाला तीन लिख देंगे। अब सी वन बटे सी टू देखेंगे तो सी वन हमारा दस है और सी टू ये नौ है, ये नहीं कट रहा है। तो देखिए ए वन बटे ए टू तीन, बी वन बटे बी टू भी तीन, लेकिन सी वन बटे सी टू दस बटे नौ, यानी कि इसमें हमारा ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के, यानी कि ये और ये बराबर हैं, लेकिन ये बराबर नहीं है। तो यहाँ पर लिखेंगे इज नॉट इक्वल्स टू, ये बराबर नहीं का निशान होता है, तो सी वन बटे सी टू, ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के, जो कि बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के। तो जब इस तरह का कंडीशन होता है तो हमारी किस प्रकार की रेखाएं होती हैं, समांतर रेखाएं, ठीक है। तो इसमें तीनों पार्ट्स जो हमने किए हैं उन सभी में हमने देखा कि अलग-अलग प्रकार की रेखाएं हैं। पहले वाले पार्ट में प्रतिच्छेदी रेखाएं यानी कि एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हुई रेखाएं थी, दूसरे वाले में संपाती रेखाएं और तीसरे वाले में समांतर रेखाएं। आपको ये कंडीशन याद रखना है कि जो एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हुई रेखाएं होती हैं उसमें हमारा क्या होता है कि ए वन बटे A two is not equals to B one बटे बी टू होता है। और संपाती रेखाएं के लिए क्या कंडीशन होता है कि ए वन बटे ए टू बराबर होता है बी वन बटे बी टू के बराबर होता है सी वन बटे सी टू के, यानी सारा बराबर होता है। और समांतर रेखाओं के लिए ये कंडीशन होता है, ये लास्ट वाला बराबर नहीं होता, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन कंप्लीट। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री जो है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री से हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आई होप आपको इतना समझ में आ गया अच्छे से। तो वीडियो अच्छा लगा है और अगर आपको समझ में आया है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो पाए, सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।